हाई फ्रेंट्स स्वागात है अप लोग है साइन्स कोचिंग सेंटर में तो फ्रेंट्स आज हम लोग पढ़ेंगे ट्रिकोनमेत्री सुत्र यानि क्लास 10 का हम लोग फर्मूला इस वीडियो में कवर करेंगे तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखें यहां पर आप दे सकते हैं दिया गए साइन स्कवाज ठीटा प्लस कॉसेटा इसका वैलिव जी होता है दुस्रा है सेक स्कॉर्टट एक शॉत को ट्यू ही उत यह जैसे तीन पहल गया इससे मिनिमंभा 15 ऐरच बनेंगे एक में पांच होगा दूसरे में पांच होगा और तीसरे में पांच होगा तो आई हम लोग इसको देखते हैं जैसे यहां दिया गया है स्कूर्टप्लस कोश्च टून इकवल टू वॉन टाइक है तो यहां आपका दूसरा फ जाये तो हम लोग दूसरा फॉमूला देखते हैं जिसे यह दिए गए है यह वह भूद से यह वहाद आखाई टिटा माइनस 10 EQUAL TO 1 तो c square theta equal to क्या हो जाएगा 1 plus 10 square theta क्योंकि है माइनस है यह वहलों है यह लेट से राइट में आएगा तो ही हो जाएगा प्लस नेफ्स फॉर्मुला दियागा है आपका सेग drita माइनस 10 स्कूड ठीट इकोल टू one जिसे आप लोग यहां देख सकते हैं तीसा फ raped n है ये कि सेग स्कूड ठीट और माइनस one क्योंकि ये वाले प्लस है तो इधार आएगा तो माइनस होगा और ये वाले माइनस है यानि left side में minors है तो right में हैगा तो यह हो जाएगा plus उसी परकार चोथा formula दिया गया है जैसे यहां देख सकते हैं sec square theta equal to 1 plus 10 square theta तो यहां अगर sec लिखेंगे तो इधर root चर जाएगा यह हो जाएगा under root 1 plus 10 square theta उसी परकार यह भी हो जाएगा under root sec square theta minus 1 equal to 10 theta next formula देखते हैं हम लोग cos square theta minus cot square theta equal to 1 same process है यह हो जाएगा cos square theta equal to 1 plus cot square theta क्योंकि यह minus है इधर आगा तो plus होगा तीसा formula है cos square theta minus 1 equal to cot square theta जैसे आप लोग देख सकते हैं cos square theta है तो cos square theta है इसको कुछ changing नहीं किया गया है यह वाले plus है तो इधर आगया है तो minus हो गया और यह वाले भी minus है तो इसको right side मिले लिया गया तो यह हो गया plus ठीक है चोथा formula है आपका cos square theta equal to under root 1 plus cot square theta जैसे यहां देख सकते हैं यहां square जैसे हटा है इधर root चर गया है सेम उसी परकार यहां भी अगर root चर रह जाए तो इधर square हट जाएगा तो यह भी पाचो हो जागा under root cos square theta minus 1 equal to cot theta कुछ और formula है उसको भी हम लोग देख लेगते हैं तो यहां दिया गया है आप देख सकते हैं 1 by sin theta equal to cos theta 1 by cos theta equal to sec theta 1 by 10 theta equal to cot theta और 1 by cot theta equal to 10 theta 1 by sec theta equal to cos theta और 1 by cos theta equal to sin theta जैसे आप लोग यहां देख सकते हैं sin के उल्टा होता है cos theta, cos के उल्टा होता है sec, 10 के उल्टा होता है cot और cot के उल्टा होता है 10 तो इसको ऐसे भी आप लोग याद्याद सकते हैं 10 फर्मूला आपका है, देख सकते हैं sin theta बाटा cos theta equal to 10 theta अगर इसको प्लट दिया जाएगा तो वे cot theta का formula बन जाएगा तो आप लोग इसको भी देख सकते हैं यहां sin theta बटा cos theta था तो यह हुआ 10 theta लेकिन इसको प्लट दिया जाए तो यह हो जाएगा cos theta बटा sin theta तो equal to में हो जाएगा यह cot theta तो friends उमीद है कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share और comment करना ना हुले thank you for watching वीडियो